दोस्तों algo Trading के ऊपर आज हमारा ये तीसरा वीडियो है और आज तारीख की बात करें तो 3 मई 2024 आज तारीख है। दोस्तों हम एक्चुअल में इस सीरीज़ में क्या डिस्कस कर रहे हैं कि algo Trading में जो हम ट्रेड लेते हैं और उसका जब बैक टेस्ट करते हैं और एक्चुअल में जो लाइव ट्रेड होता है उसमें पैसों के बीच में कितना अंतर हमें देखने को मिलता है, यानी कि हमें या तो प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है, क्या बैक टेस्ट में भी उतना ही प्रॉफिट और लॉस हमें दिखाई देता है, ये हम एक्चुअल में इस सीरीज़ में डेली बेसिस के ऊपर इसका एनालाइज कर रहे हैं। तो चलिए आज 3 मई दो हज़ार तेईस, अ, दो हज़ार चौबीस है और बात करेंगे आज जो हमने ट्रेड लिए हैं उसमें और जो बैक टेस्ट जब आज 3 मई 2024 का हम करते हैं स्ट्रेटजी का, तो क्या हमें सेम रिजल्ट देखने को मिलते हैं। चलिए फटाफट से वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो चलते हैं दोस्तों हम algo Trading के प्लेटफॉर्म के ऊपर। तो ये है दोस्तों algotest, और algotest के जरिए हमने फिनवासिया में अकाउंट खोला हुआ है जिसमें जीरो ब्रोकरेज लगता है। अगर आपको भी चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप वहां से जाके और फिनवासिया में अकाउंट ओपन कर सकते हो ताकि आपका ब्रोकरेज जो है वो यहाँ पे बच सके। चलिए अब बात कर लेते हैं आज हमने कौन सा लाइव ट्रेड लिया और उसका हमें क्या प्रॉफिट या फिर लॉस हमें देखने को मिला। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं दोस्तों लाइव ट्रेड के ऊपर और देखते हैं क्या आज का पीएनएल हमें देखने को यहाँ पे मिला है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर कि भाई चार सौ दो रुपये का आज हमें यहाँ पे लॉस देखने को मिला है, जो हमने स्ट्रेटजी यहाँ पे अपनी डिप्लॉय की हुई है उसमें। तो स्ट्रेटजी हमने कौन सी डिप्लॉय की है, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं और आपको यहाँ पे दोस्तों दिखाई देगा कि आज जो हमारी स्ट्रेटजी है वो ये स्ट्रेटजी है जो कि बैंक निफ्टी में कॉल एंड पुट की है बाइंग साइड में, जिसमें हम पांच लोट में मोमेंटम बेस्ड ट्रेडिंग का ट्रेड लेने वाले हैं और जहां पे हमने आठ परसेंट मोमेंटम जब भी जिस साइड में यानी कि कॉल या फिर पुट साइड में जब भी आठ परसेंट का मोमेंटम हमें दिखाई देगा तो वहां पे हम ट्रेड लेंगे और पाँच परसेंट का यहाँ पे हमने एसएल लिया हुआ है। तो चलिए इसको देखते हैं कि हमें इस स्ट्रेटजी में आज कितना प्रॉफिट या फिर लॉस हमें देखने को मिला है। तो दोस्तों जो स्ट्रेटजी हम डिस्कस करने वाले हैं और उसका जिसका बैक टेस्ट हम करने वाले हैं वो ये है bank Nifty call and put buy five lot momentum eight percent और एस एल फाइव परसेंट वाली स्ट्रेटजी, इसका हम यहाँ पे बैक टेस्ट करने वाले हैं। तो हमने इसमें क्या क्या लिया हुआ है, यानी कि हमारा ट्रेड जो है नाइन थर्टी फाइव पे स्टार्ट होगा और तीन पंद्रह के ऊपर जो भी हमारी पोजीशन होगी वो स्क्वायर ऑफ हो जाएगी। उसके बाद में दोस्तों हमने यहाँ पे पाँच लोट देख सकते हो, यहाँ पे पोजीशन बाइंग साइड में है, कॉल लिया हुआ है वीकली ऑप्शन का, जिसका प्रीमियम लगभग पचास के आसपास हमें देखने को मिलेगा। वहीं पे दोस्तों अगर बात करें स्टॉप लॉस की तो पाँच परसेंट का यहाँ पे एसएल है। प्रॉफिट यानी कि हम ट्रेल करने वाले हैं अपने प्रॉफिट को वन टू वन बेसिस के ऊपर, और यहाँ पे री एंट्री ऑन एसएल हम पांच बार लेने वाले हैं, यानी कि जब भी हमारा एसएल हिट हो जाए तो उसके बाद पांच बार हम दोबारा से री एंट्री यहाँ पे करने वाले हैं। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों मोमेंटम, जब भी हमें आठ परसेंट का मोमेंटम देखने को मिलेगा तो उस ट्रेड को हम लेने वाले हैं। ये कॉल साइड का है और ये सेम जो स्ट्रेटजी है ये पुट साइड में भी हमने लागू की हुई है। जब भी हमें मोमेंटम आठ परसेंट का दिखाई देगा तो वहाँ पे हम इसका ट्रेड लेने वाले हैं कॉल एंड पुट साइड में। चलिए तो आज की तारीख को यहाँ पे डाल देते हैं दोस्तों। आज है तारीख मई के महीना चल रहा है और आज तारीख है तीन मई 2024। इसको हम सेट कर देते हैं और यहाँ पे उसके बाद में यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर भी, और यहाँ पे हम लोग इसका बैक टेस्ट करने वाले हैं, यानी कि चार एक दो हज़ार तेईस से पाँच तीन दो हज़ार चौबीस तक पिछले एक साल का यहाँ पे बैक टेस्ट का रिजल्ट आपके सामने निकल के आएगा। देखना यह है दोस्तों कि हमें चार सौ दो रुपये का वहाँ पे लॉस हुआ था आज जब हमने जब हमने लाइव डिप्लॉय किया था इस स्ट्रेटजी को, लेकिन एक्चुअल में जब बैक टेस्ट हम कर रहे हैं इसका तो हमें क्या पीएनएल देखने को मिल रहा है इसके बारे में यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं। तो दोस्तों ये स्ट्रेटजी आपके सामने खुल चुकी है। इसमें अगर हम बात करें दोस्तों, अगर आप पिछले एक साल से इस स्ट्रेटजी को फॉलो करते तो लगभग तीन लाख रुपए का प्रॉफिट आपको मात्र पाँच लोट में यहाँ पे होने वाला था। और एवरेज प्रॉफिट जो है हर एक ट्रेड में ग्यारह सौ चालीस रुपये का है। एवरेज विनिंग ट्रेड अगर जब भी आपका हो रहा है सत्रह सौ इक्यासी रुपये के आसपास का है। और सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि ड्रॉ डाउन जो है मात्र यहाँ पे चार हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये का ड्रॉ डाउन हमें देखने को मिल रहा है। यानी कि मैक्सिमम आपको पिछले एक साल में अगर आपके दो तीन दिन लगातार लॉस में भी गए हैं तो चार हज़ार चार सौ तिहत्तर रुपये से ज़्यादा का आपको ड्रॉ डाउन इस स्ट्रेटजी में नहीं दिखाई दिया है। लेकिन बात यह आती है कि जो आज हमने ट्रेड लिया है वो हमें कितना प्रॉफिट या फिर लॉस दे के गया है आज। यहाँ पे देख सकते हो तारीख दोस्तों पाँच तीन दो हज़ार चौबीस और फाइनली इसका क्या पीएनएल आज निकल के आया है। तो इसका पीएनएल हमें एक सौ इक्यानवे रुपये प्लस यानी कि प्रॉफिट में दिखाई दे रहा है। लेकिन जब हम बात करें इस स्ट्रेटजी की, जब हमने लाइव डिप्लॉय किया तो वहाँ पे हमें दोस्तों चार सौ दो रुपये का लॉस हमें देखने को मिला था और यहाँ पे एक सौ इक्यानवे रुपये का प्रॉफिट दिखा रहा है, यानी कि कुल मिला के लगभग छः सौ रुपये का अंतर यहाँ पे देखने को हमें इस स्ट्रेटजी में लाइव में और बैक टेस्ट में देखने को मिल रहा है। लाइव का मैं एक बार दोबारा से आपको दिखा देता हूँ। अगर लाइव ट्रेड की हम बात करें दोस्तों तो चार सौ दो रुपये का हमें लॉस दिखाई दिया है। सेम अगर दोस्तों मैं आपको दिखाऊं हमारे फिनवासिया अकाउंट के ऊपर, शून्य का अकाउंट है फिनवासिया में, इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि ब्रोकरेज जो है वहाँ पर आपको जीरो देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने पिन नंबर डाल दिया है। पिन नंबर डालने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो चार सौ दो रुपये का हमें यहाँ भी लॉस दिखाई दे रहा है। और अगर बात करें हमारे algo test के ऊपर भी, वहाँ पर भी चार सौ दो रुपये का लॉस है, यानी कि छः सौ रुपये का अंतर है। बैक टेस्ट में एक सौ इक्यानवे रुपये का प्रॉफिट है और एक्चुअल में जब ट्रेड हुआ तो चार सौ दो रुपये का लॉस हमें दिखाई दे रहा है। तो ये है दोस्तों आज का वीडियो। आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं कोशिश करूंगा वीडियो को थोड़ा छोटा करने की दोस्तों नेक्स्ट, क्योंकि अब आपको पता लग गया मोटा मोटा हम क्या चाहते हैं, जो हम लाइव डिप्लॉय करते हैं स्ट्रेटजी और बैक टेस्ट करते हैं तो दोनों में कितना अंतर हमें देखने को मिलता है। तो छः सौ रुपये का अंतर आज दिख, दिखाई हमें दिया है। बाकी मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।